मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हूं कि हम इतनी सदियों तक ये कार्य कर नहीं पाए हैं आज हमारे राम आ गए हैं सदियों की प्रतिष्छा के बाद हमारे राम आ गए हैं सदियों का अभूत्पुर्व धैरिय अंगिनत बलिदान प्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए हैं इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई हमारे राम लला अब टैंट में नहीं रहेंगे हैं हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी कि प्रभू स्री राम का हम सब पर अशिरवाद है कि 22 जनवरी दो हजार चोबिस का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी दो हजार चोबिस ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बात भी लोग आज की इस तारीख की आज के इस पल की चर्चा करेंगे मैं आज प्रभूस्री राम से छमा या चना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए है आज वो कमी पुरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे पिछले ग्यारा दिनों में रामाया अलग अलग भाषा में अलग राज्यों से मुझे विशेश रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्वृतियों में पर्वत से लेकर परंपराव में सर्वत्र समाय हुए है हर यूग में लोगों ने राम को जीया है हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और रामायन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है पर ये देश वासियों आज इस आज तिहाज से एक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा हैं जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहें वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएं राम लला के इस मंदिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं ये निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत्थ पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनरविचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम समधान है राम सिर्व हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साथियों आज जिस तरह राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में हैं आज अयोज्ध्या का यह उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की प्रतिष्ठा वसुद्हेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रह रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है यह श्री राम के रूप में साक्षाथ भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रान प्रतिष्ठा है यह मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है यह भारत की द्रश्ठी का भारत के दर्शन का भारत के दिग्दर्शन का मंदीर है यह राम के रूप में राष्ठच्यटना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विबु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्राणी प्राप्य वर्शाणी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिश्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुए थे हजारों वर्षों तक राम विश्वपत्प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयोद्य अभूमी हम सभी से प्रत्येक राम भक्त से प्रत्येक भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीड़ी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीड़ी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं कि यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए आप सभी को बहुत बहुत सुपकाम राए सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की शियावर राम चंद्र की